टीवी के फेमस कपल नील भट्ट और aishwarya sharma को किसी पहचान की जरूरत नहीं है। इस कपल ने बिग बॉस सत्रह में काफी सुर्खियां बटोरी। शो में दोनों ही कई मुद्दों से लड़ते हुए और एक दूसरे के लिए अपने प्यार को साबित करते हुए मजबूत होकर सामने आए। हाल ही में एक इंटरव्यू में नील और ऐश्वर्या ने अपनी लव स्टोरी के बारे में खुलकर बात की। कपल ने खुलासा किया कि नील ने शुरू में ऐश्वर्या के प्रपोजल को ठुकरा दिया था। गुम है किसी के प्यार में फेम aishwarya sharma और नील भट्ट ने अपनी लव स्टोरी के बारे में बात की और बताया कि वे शुरू में एक दूसरे के प्रति क्यों आकर्षित थे। एक्ट्रेस ने ये भी खुलासा किया कि नील ने शुरुआत में उनके प्रपोजल को ठुकरा दिया था। ऐश्वर्या ने बताया कि जब नील को उनके पिछले रिश्ते के बारे में पता चला तो उन्होंने काफी सपोर्ट किया और वह अक्सर उनके लिए परेशान रहते थे। एक दिन एक्ट्रेस ने नील को मैसेज किया। इसके बाद उन्होंने नील भट्ट को फोन किया और बताया कि वह उनके लिए फील करती है और जब ऐश्वर्या ने पूछा कि क्या वह भी उनके लिए ऐसा ही महसूस करते हैं तो नील ने कहा कि वह अपने करियर पर फोकस करना चाहते हैं, जिससे एक्ट्रेस निराश हो गई थी। टीवी एक्टर नील भट्ट ने बताया कि उन्होंने ऐश्वर्या के प्रपोजल को मना क्यों किया था। एक्टर ने कहा, गुम है किसी के प्यार में शो में उन्हें बहुत कम पैसे मिलते थे और उस टाइम उनके बैंक खाते में केवल अस्सी हजार रुपए थे। वह उस समय अफेयर की तलाश में नहीं थे और घर बसाना भी नहीं चाहते थे। उनके ऊपर कई जिम्मेदारियां थी। वह चाहते थे कि शो हिट हो और उन्हें लगा कि रिलेशनशिप में रहने से शो पर असर पड़ सकता है। इसीलिए नील ने ऐश्वर्या से कहा कि उन्हें शो और अपने अपने करियर पर ध्यान देना चाहिए। aishwarya sharma ने खुलासा किया कि वह नील के जवाब से निराश थी। नील ने खुलासा किया कि एक दिन वह ऐश्वर्या को उनकी बिल्डिंग के पास मिले और टहलते हुए उन दोनों ने पैंतालीस मिनट तक बातचीत की। इसके बाद ऐश्वर्या ने नील से पूछा, आगे क्या? और तभी नील ने ऐश्वर्या से कहा कि वह उनसे शादी करना चाहेंगे। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही दिलचस्प जानकारी पाने के लिए हमारा चैनल फॉलो करें।